अभी अभी कुछ न्यूज़ चैनलों पर मैं डिबेट सुन रहा था। भारत के प्रधानमंत्री की सुरक्षा व्यवस्था पर उंगली उठाने वाले कांग्रेस के कुछ प्रवक्ता, आप पार्टी के प्रवक्ता और सपा के प्रवक्ता ये उंगली उठा रहे थे कि भारत के प्रधानमंत्री सुरक्षा की बात करते हैं, सुरक्षित भारत की बात करते हैं, अपनी सुरक्षा क्यों नहीं कर पाए? भारत का प्रधानमंत्री अपनी सुरक्षा की नहीं, देश की सुरक्षा की चिंता कर रहा है। सीएए का आंदोलन हो, चाहे किसान आंदोलन हो, चाहे यह पंजाब की घटना हो। पंजाब की घटना के समय तो भारत के प्रधानमंत्री के पास जो सुरक्षा तंत्र था ना, उसके एक बंदूक से 800 गोलियाँ एक सेकंड में निकलती हैं। और जितने गुर्गे कांग्रेस ने वहाँ भेजे थे ना, जो खालिस्तानी कुत्ते वहाँ आ गए थे, उनके गोटी बोटियों के टुकड़े महीनों तक उनके मां बाप और कांग्रेस के नेता गिनते रहते, यह दुर्दशा हो सकती थी। परंतु भारत के बुद्धिमान प्रधानमंत्री को मालूम था कि ये पांच दस पंद्रह हजार में बिके हुए उन मां बाप की औलाद है जिनके मां बाप को यह नहीं मालूम कि उनका बेटा ट्रैक्टर लेकर अपनी कहां ऐसी तैसी कराने गया है। ना ट्रैक्टर बचते, ना ट्रैक्टर पे बैठने वाले वो खालिस्तानी कुत्ते बचते। परंतु भारत के प्रधानमंत्री ने एक मां का बच्चा देखकर उन्हें वापस छोड़ने के लिए खुद को पीछे हटाया। किसान आंदोलन के समय में पीछे हटाया। सावधान कर रहा हूँ देश के उन जयचंदों को कि भारत का प्रधानमंत्री बख्श रहा है, माफ कर रहा है, उसके सब्र की परीक्षा मत लो। अगर उसका सब्र टूट गया तो इस देश के अंदर, देखिए बाहर के गद्दारों को तो वो निपट ही रहा है, कश्मीर में कईयों को निपटा दिया, चाइना को जवाब दे दिया, पाकिस्तान का मुँह बंद कर दिया। अब इस देश के अंदर बैठे हुए उन जयचंदों की बारी है जो देश का खाकर देश की थाली में छेद करने का अपराध कर रहे हैं। तो पंजाब की घटना से यह बिल्कुल मत समझना कि आपका प्रधानमंत्री डर गया है, यह बिल्कुल भी मत समझना कि वो कमजोर है। यह ऐसा प्रधानमंत्री है जो जिस भाषा में समझता है उसको उस भाषा में जवाब देना जानता है। अतः निवेदन कर रहा हूँ, औकात में आ जाओ और अपने आप को संभाल लो, किसी दिन बहुत भारी ना पड़ जाए, सब्र की परीक्षा मत लो। वंदे मातरम, भारत माता की जय।